तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम पावर बीआई की टॉपिक को कर रहे हैं। जैसे कि हमने कल डिस्कशन किया था कि पावर बीआई करने से पहले हम थोड़ा सा पिवट और पावर पिवट के बारे में, पावर क्वेरी के बारे में जानेंगे। तो हमने आपको कुछ रिकॉर्डिंग थी देखने के लिए, तो आपने कुछ देखा।
हाँ जी।
चलिए हम उसी में हम पावर पिवट टेबल को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मोड में ले चलते हैं, क्योंकि जैसे कि मैं पहले से पिवट आता है तो मैं पिवट में उतना टाइम नहीं दूंगा, हम पिवट में फास्ट फॉरवर्ड मोड में चलेंगे,
हाँ जी। ठीक है।
ठीक है। तो चलिए से जानिए Pivot Table का यूज क्यों होता है। Pivot Table का यूज होता है data को एनालाइज करना, समराइज करना एंड रिप्रेजेंट करना। किसी भी data को आप अपने हिसाब से इसको समराइज करिए, एनालाइज कीजिए एंड रिप्रेजेंट कीजिए और अपना समरी को निकालिए।
राइट।
आपके सामने data दिख रहा है। तो Pivot Table लगाने से पहले आपको data पे नॉलेज होना चाहिए कि data है क्या।
यस।
तो बेसिकली एक सेल्स का data है जिसमें आप जो है आ, सेल्स की मोड है, नेम है, ठीक है, कीजिएगा। हेलो हेलो। तो Pivot Table लगाने के लिए आपको ध्यान रखिएगा आपका data में कोई ब्लैंक रो ना हो। अगर ब्लैंक रो हो तो आप सिलेक्ट कर लीजिएगा। दूसरा आप ये चेक कर लीजिएगा आपका कॉलम जो है वो कॉलम का हेडिंग ब्लैंक नहीं होना चाहिए, ठीक है।
ठीक। ठीक है।
उसके बाद मैं यहाँ इंसर्ट पे आता हूँ और हम Pivot Table लगाते हैं, एक नई शीट पे चले आते हैं। ये, ये तो मोस्टली आप जानते ही होंगे कि आप आप उठा के प्रोडक्ट पे रखते हो और आप यहाँ पे आ, जो भी क्वांटिटी है जिस पे सम करना है वो आप वैल्यू पे रखते हैं, आपका रिपोर्ट बन जाता है।
हम्म हम्म।
लेकिन इसमें कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप फॉर्मेटिंग फॉर्मेटिंग से पहले आप जो है इसमें अपने Pivot Table की रिपोर्ट में एडिट कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे कि यहाँ पे हेडिंग है तो इसको आप लिख सकते हैं, जैसे
ओके।
तो आप चेंज कर सकते हैं। आप चेंज इनको भी कर सकते हैं, जो प्रोडक्ट है इन प्रोडक्ट को भी चेंज कर सकते हैं, इसको भी चेंज कर सकते हैं। चेंज किसको नहीं कर सकते, जो रिजल्ट आपकी कैलकुलेट होके आई है, मतलब जो वैल्यू फील्ड में रखी हुई रिजल्ट है उस पर आप किसी भी तरह का चेंजिंग नहीं कर सकते,
हम्म हम्म।
ठीक है।
ठीक है। आपने वैल्यू में चेंज नहीं कर सकते, लेकिन प्रोडक्ट जो नेम लिस्ट है उसमें कर सकते हैं।
जी हाँ जी हाँ।
हम्म।
हम बात करते हैं किसकी, फॉर्मेटिंग। तो अगर आप रिपोर्ट को फॉर्मेट, जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग Pivot Table को एज ए Pivot Table ही भेज देते हैं, तो अगर आपको एज ए Pivot Table ही आप भेज रहे हैं
हाँ जी। हाँ जी।
तो एक चीज का ध्यान रखिएगा। क्या ध्यान आप ये रखिएगा कि आपका जो data है
यस। हम्म हम्म।
उस पर अगर आपने नॉर्मल फॉर्मेटिंग यहाँ से कर दिया, ये फॉर्मेटिंग है, इस फॉर्मेटिंग अगर आप नॉर्मल फॉर्मेटिंग कर देते हो तो Pivot Table जैसे आप रिफ्रेश करोगे आपका ये फॉर्मेटिंग भी रिफ्रेश हो जाएगा, मतलब चेंज हो जाएगा।
हम्म
मान लीजिए अभी तक आपने फॉर्मेटिंग मान लीजिए कर दिया दस तक, कल के डेट में चेंज कर दिया, जब data आपका पंद्रह तक हो गया तो दस से पंद्रह के बीच में फॉर्मेटिंग नहीं रहेगी।
हम्म।
क्यों? क्योंकि आपने नॉर्मल जो फॉर्मेट लगाया और पिवट का पार्ट तो नहीं है ना, है पिवट से उसकी कोई लिंकिंग नहीं है, वो तो बस सेल को फॉर्मेट कर रहा है।
Okay.
तो उसको कैसे पता चलेगा कि किस फॉर्मेट को इंक्रीज या डिक्रीज करना है। तो अगर आप कि मेरा फॉर्मेट पे Pivot Table से लिंक रहे तो Pivot Table की एनालाइज पार्ट में चले जाएं और यहाँ पे हम जो है फिर एनालाइज डिजाइन डिजाइन में चले जाएं और डिजाइन में यहाँ जो है आपका जो आपकी फॉर्मेटिंग है उन फॉर्मेटिंग के ऊपर आप अप्लाई करें।
राइट.
जो फॉर्मेटिंग आप सिलेक्ट करेंगे उसी के अकॉर्डिंग आपका फॉर्मेट हो जाएगा।
Okay.
और ये पिवट के साथ लिंक है, जैसे चेंज करोगे ये अपने आप को चेंज भी कर लेगा।
Right.
ठीक है। अब कभी कभी हमें दो टाइप ऑफ चाहिए होता है, जैसे मुझे चाहिए होता है कि मुझे यहाँ सेल्स मोड को हमने कॉलम में रख दिया और ये हमारा रिपोर्ट बन गया, column wise and row wise generally आप लोग बनाते हैं।
Hmm
तो याद रखिएगा कॉलम में जो आप रखते हैं फील्ड, उसमें आपका फील्ड कम होना चाहिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा हुआ, जैसे मान लीजिए मैं स्टेट को रख देता हूँ, तो ये क्या, इसको नेविगेट करने में दिक्कत होगा,
hmm राइट.
एक पेज से प्रिंट नहीं आएगा। तो उस केस में आप क्या करेंगे, उस केस में अपने जो भी वैल्यू है उसको रो में नीचे सब हेडिंग बना दीजिएगा, तो कुछ इस तरह से आ जाएगा आपका। ये प्लस माइनस है, यहाँ पे दिख रहा होगा, एक्सपेंड कोलैप्स होता है। इकट्ठा करने के लिए एनालाइज में जाएंगे तो यहाँ पे प्लस पे क्लिक करेंगे तो आपका इस पे क्लिक, माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा एक्सपेंड, प्लस करेंगे तो expand collapse expand collapse expand हो सकता है। ठीक है, ये समरी ऑफ the summary की तरह वर्क करता है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखिएगा कि अगर आपने इसको as a pivot table format में ही भेजना है तो गुड,
Hmm
लेकिन अगर बहुत सारे बहुत मैंने मोस्टली तो हम लोग क्या करते हैं, कॉपी करते हैं और फिर उसको भेजते हैं। क्या
यस, हाँ ऐसे करते हैं।
कॉपी करते हैं, कॉपी करते हैं और फिर इसको आप भेजते हैं। तो उस केस में दिक्कत क्या हो जाता है, उस केस में दिक्कत होता है कि ये एक ही कॉलम में आप देख रहे हैं कि आपका फॉर्मेट भी है, एक ही कॉलम में भी है, एक ही कॉलम में आपका सेल्स मोड भी है। तो अगर हम इसको कॉपी करें और कॉपी करके कहीं पे अगर हमने वैल्यू पेस्ट कर दिया तो पता लगेगा कौन सा प्रोडक्ट है।
चलेगा सर,
हम्म, राइट।
मिलेगा ना सर?
हाँ जी, हाँ जी, नहीं पता चलेगा इसे।
हाँ, फिल्टर वगैरह भी नहीं होगा। तो उस केस में दोनों को अलग अलग कॉलम में चाहिए, तो उसके लिए राइट क्लिक करके Pivot Table option के डिस्प्ले पे चले जाए, वहां पे आपको दिखेगा क्लासिकल Pivot Table layout, या फिर आप डिजाइन टूल्स में जाएं और यहाँ पे आपको रिपोर्ट लेआउट में यहाँ दिखेगा शो टेबुलर फॉर्म।
Okay.
क्या दिखेगा?
Hmm tabular form, tabular form.
Show tabular form. इस पे क्लिक करेंगे तो आपको अलग अलग फॉर्मेट में आ जाएगा। अब इस पे जैसे कि आप देख रहे हैं कि ब्लैंक दिख रहा है ना, मुझे इसको आपस में ये जो आप सब सॉरी ये जो आपका सब टोटल है, मुझे सब टोटल को हटाना है।
Hmm
तो हमने इस पर क्लिक किया और यहाँ से हमने सब टोटल पे अनचेक कर दिया, तो ये हमारा सब टोटल हट गया।
right
ठीक है,
राइट
ये सब टोटल हमारा यहाँ से हट गया। लाना है तो वापस कीजिए और इस पे लाइए, सॉरी तो हटाना है तो वहां से हटा लीजिए। दूसरी चीज कि अगर मान लीजिए Pivot Table को हमें कॉपी करके कहीं और पेस्ट करना है और फिर इसको यूज करना है, तो उसमें फिल्टर वगैरह करने पे दिक्कत होगा, क्योंकि ये तो यहाँ पे तो चलो ठीक है, लेकिन जब कॉपी करके नॉर्मल पेस्ट करोगे, पिवट हटा दोगे, तो उस समय आप डीवीडी से इसी का यही data होगा, डीवीडी से रिलेटेड यही data होगा, ये नीचे को आइडेंटिफाई नहीं करेगा।
right right.
मैं चाहता हूँ कि डीवीडी रिपीट हो जाए सब में,
Hmm
एच डी रिपीट हो जाए, रैम रिपीट हो जाए। उस केस में आपको डिजाइन में ही रिपोर्ट लेआउट में यहाँ देखेंगे रिपीट ऑल आइटम लेबल। क्या देखा आपने? Repeat item label.
Repeat all item level.
तो यहाँ पे इसने अपने आप को रिपीट कर दिया, ठीक है।
राइट.
अब मुझे जहां मुझे एक प्रोडक्ट के बाद इनके बीच में एक ब्लैंक रो चाहिए, तो हमने राइट क्लिक किया और यहाँ पे कर, राइट क्लिक माफ कीजिएगा <laughs> राइट क्लिक करके आप इसमें इंसर्ट नहीं कर सकते, आप इसे इंसर्ट करोगे तो इंसर्ट नहीं होगा।
Hmm
तो आप इसके लिए यहाँ रो आइटम लेबल के बगल में ब्लैंक रो आता है, इसी में आप कर दीजिए इंसर्ट ब्लैंक रो, तो ये आपका रो जो है ब्लैंक इंसर्ट कर देगा।
ओके.
मुझे ब्लैंक रो को डिलीट करना है, नहीं रखना है, तो वापस रिमूव। मुझे यहाँ पे रिपीट भी नहीं करनी है, तो यही आपको do not repeat. और इन दोनों के बीच में अगर मुझे मर्ज करना है तो मर्ज आप नॉर्मली मर्ज भी नहीं कर सकते इस तरह से। तो मर्ज करने के लिए भी आपको राइट क्लिक करके Pivot Table ऑप्शन पे जाना होगा और merge and central cells with label पे क्लिक कीजिए। अब ये आपका मर्ज हो गया, ठीक है।
यस, ठीक है।
कोई डाउट इसमें?
नहीं नहीं।
इस तरह से आप इसको मर्ज कर सकते हैं। आगे बढ़े।
हाँ जी।
अब दूसरी चीज है कि मुझे अगर इसकी data देखना हो, मुझे देखना है कि डीवीडी में डायरेक्ट सेल में जो ये टोटल सेल आया है, कैसे पता, ये, ये जो चौवन नौ सौ चौसठ आया है, मुझे इसकी data देखना है। तो जनरली आप क्या करेंगे, फिल्टर में जाके आप डीवीडी और डायरेक्ट सेल को आप फिल्टर करेंगे। हम उसको ना करके हम जस्ट इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो एक नई शीट में मेरा data को यहाँ पे पेस्ट कर देगा। ये Pivot Table की खासियत है।
राइट।
फीचर ना हो ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोगों का एक हैबिट होता है डबल क्लिक करने का, तो उनके लिए तो उस केस में मैं राइट क्लिक करके यहाँ आता हूँ Pivot Table ऑप्शन में, और यहाँ पे मैं डिस्प्ले पे आता हूँ, डिस्प्ले नहीं सब data पे जाएंगे, हाँ data पे आता हूँ और यहाँ दिख रहा होगा एनेबल शो डिटेल्स, इसको मैं यहाँ से अनचेक कर देता हूँ।
ठीक है।
अनेबल शो डिटेल्स मैंने इसको यहाँ से अनचेक कर दिया एंड ओके कर दिया, ठीक है।
ठीक ठीक है।
अब डबल डबल क्लिक करेंगे तो आपका data नहीं दिखेगा।
राइट।
डाउट तो नहीं इसमें?
नहीं सर।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला ऑप्शन आता है कि हम data को सॉर्ट कैसे करें। अगर मुझे data को सॉर्ट करना हो तो सॉर्ट कैसे करें। जैसे मान लीजिए मैंने इसको प्रोडक्ट को यहाँ पर रख दिया, प्रोडक्ट नहीं प्रोडक्ट को ऊपर रखता हूँ और सिटी को मैं रख देता हूँ यहाँ पे, या स्टेट को रख दिया यहाँ पे, टोटल रख दिया मैंने, मुझे प्रोडक्ट रखना था ना। अब मुझे सॉर्ट करना है पूजा के अकॉर्डिंग, चाहे मान लीजिए मुझे, मैं हटा देता हूँ, मुझे सॉर्ट ऐसे ही करना है, तो राइट क्लिक करके आप इसको सॉर्ट कर सकते हो, sort A to Z and Z to A, या इसके ऊपर सॉर्ट करना है तो राइट क्लिक कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखें, जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट को लिया और प्रोडक्ट के ऊपर यहाँ रख दिया, अब मुझे किसी एक प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग सॉर्ट करना है तो ये पूरा, मान लीजिए मैं मुझे अकॉर्डिंग सॉर्ट करना है तो सॉर्ट स्मॉलर टू लार्जेस्ट कर दिया, यहाँ देखिए जीरो वाले यहाँ आ गए, इसको जीरो माना है इसमें,
हम्म हम्म हम्म।
इसके अकॉर्डिंग सॉर्ट हो गया।
तो इसके पैरेलली सबको किया है इसने या सिर्फ इसी को किया है?
हाँ, सबको किया है इसने, मतलब कि ये यहाँ पर देखना आपको, जैसे यहाँ पे तिरसठ है ना, तो ये सबको पूरे data लेके जाएगा, जहाँ भी जाएगा
हम्म हम्म। राइट।
ठीक है ना। दूसरी चीज में और भी है कि मुझे सॉर्ट करना है, इसको प्रोडक्ट को सॉर्ट करना है, तो राइट मैं sort sort A to Z कर दिया तो मेरा एक कॉलम सॉर्ट हो गया अपने हिसाब से, समझे?
हाँ जी।
हो गया कॉलम सॉर्ट, ये पूरा कॉलम गया, पूरा सॉर्ट हुआ।
हाँ जी। मतलब चाहे कैसे कर लो, चाहे सारे सेलेक्ट कर लो चाहे सिंगल सेलेक्ट कर लो, काम एक ही करेगा।
हाँ हाँ
ठीक है।
ठीक है,
ठीक है।
आगे बढ़े।
हाँ जी, हाँ जी।
अब इसमें अगला ऑप्शन आता है फिल्टर का, सॉर्ट नहीं मूविंग का, सॉरी मूव का आता है। मैं स्टेट हटा देता हूँ, मैं नेम को यहाँ रखता हूँ। अब जैसे यहाँ पे देखिए पूजा सबसे टॉप पे आ रहा है, मुझे इसको इसको बीच में या लास्ट में या किसी के बाद रखना है, तो सॉर्ट करूंगा तो अल्फाबेटिक सॉर्ट होगा।
हम्म हम्म।
तो उस केस में मैं यहाँ पे सॉर्ट के जगह पे मूव का ऑप्शन है, मूव करूंगा तो डाउन, सबसे डाउन में आ जाएगा या डाउन में आ जाएगा।
यस।
पूजा टू एंड करूंगा तो सबसे लास्ट में आ जाएगा,
ठीक।
ठीक है, लास्ट में आ गया।
राइट।
उसके बाद इसको हम ये तो हो गया। अब इसमें हम एक काम करते हैं और अब इसमें अगला ऑप्शन जो आता है वो आता है कि क्या मैं कॉलम वाइज ही मूव कर सकता हूँ? जी हाँ, आप कॉलम को भी अपने हिसाब से ऐसे ही मूव कर सकते हो, ठीक है।
ठीक है।
अब सॉर्टिंग एंड मूविंग के बाद अगला ऑप्शन आता है फिल्टर का। जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए कि मैं फिल्टर में स्टेट रखूंगा तो पता चलेगा ना। अब यहाँ पे दो चीजें हैं, अगर आपने फिल्टर में लेवल फिल्टर किया तो ये आपका जो ये आ रहा है ना, इसके अकॉर्डिंग फिल्टर होगा। अगर आपने वैल्यू फिल्टर किया तो फिर जो आपकी इसकी वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग फिल्टर होगा। लेकिन जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके लेवल जो भी है, जो भी सिटी है वो दिख जाएगा।
हम्म हम्म।
अनचेक कीजिए, अनचेक, और जो चेक अनचेक कीजिएगा वो फिल्टर से बाहर, जो चेक कीजिएगा वो फिल्टर के अंदर, ठीक है।
राइट।
और value filter and level filter के ऊपर आपके कंडीशंस कंडीशंस के अकॉर्डिंग फिल्टर कर सकते हैं। जो जनरली फिल्टर आप करते हैं वही है। और ऐसे आप फिल्टर को कॉलम के हिसाब भी से भी कर सकते हैं, राइट सर।
राइट। राइट।